आज हम प्रत्यूगता दक्षता करिकरम के अंतरगर्थ अपना लेक्चर में देने जा रही हूं, जिस लेक्चर का टाइटल है संसकार. संसकार समाश्रास्तर विशय में एक बहुत ही महत्वपून टॉपिक है, जिसे की प्रत्यूप्ता के दौरान भी काम में लिया जाता है और RS के में फॉस्ट पेपर के अंदर, पार्ट थर्ड में संसकार जो है, उससे संबंदित प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए हमें संस इति वर्ड के अंदर यूज करें कि वोट इस संसकार, तो हम कह सकते हैं कि संसकार बेसिक लिए वयक्ती को पवित्र बनाने और उसके क्रिया कलापों को प्रतिकात्मिक रूप से संपादित करने के जो संसकार कहते है और संस्क्रत के अंदर हम कहा सकते हैं कि समम्क्रियते इती संस्कार अर्था जो व्यक्ति प्राक्रतिक रूप से सामाजिक मानदंडों को नहीं जानता उसे सामाजिक मानदंडों के अनुरूप बनाना संस्कार है और अगर हम भार्तिय संस्कृति की बात करें, तो उसके अंदर मनुष्य को सामाजी करण के द्वारा, सामाजी जो विभार के तौर तरीके हैं, उनको सिखाना, सामाजी करण की प्रक्रिया को संपाधित करना संस्कार कहलाता है. इसके बहुत सारे दूसरे मेनिंग्स भी हैं, जैसे इसका अर्थ शिक्षा हो सकता है, प्रशिक्षन हो सकता है, सोजन्नेता हो सकता है, पूनता, शुदता, शुद्धी करण, लेकिन इसका जो मेन अर्थ है, मूल अर्थ है वो था, परिशकार, जिसके एक गिर्द, ये सभी अर्थ घूमते रहते हैं यह माना जाता है कि मनुष्य जब जन लेता है तो पांच रिणों के साथ जन लेता है और वो पांच देवरिन, रिषी रिण, पित्र रिण, अतिथी रिण, भूत रिण और इन रिनों से उरण होने के लिए उसे पांच यग्यों को संपादित करना पड़ता है देव यग्ये, जुशी यग्ये, तित्र यग्ये, अतिथी यग्ये और भूत यग्ये और इन पाँच यग्यों को संपादित करने के लिए व्यक्ति को आंतरिक रूप से पवित्र होना जरूरी है. व्यक्ति आंतरिक रूप से पवित्र होकर प्रतिकात्मक रूप से जिन क्लिया कलापों को करता है उन्हें हम संस्कार कहते हैं. यह जो हमारी ववस्ता है, जो हमार प्राचीन ववस्ता है, उस प्राचीन ववस्ता के अंदर संस्कार का बहुती महत्वपून योगदान रहा है, और ये सारे के सारे संस्कार जो है, वो मनुष्य अपनी संस्क्रती के द्वारा सीखते हैं और उसका सामाजी करण होता है, प्रतेक संस्कार के अंतरगत कुछ अन इश्वर की प्रात्ना, सब संसकार के अंतरगत आती है, किन्तु वास्त विक्ता ही है कि संसकार पूरी तरह से धार्मिक नहीं होते हैं। व्यक्ति को आंतरिक रूप से पवित्र करने का कारे संसकार करते हैं और आंतरिक रूप से पवित्र करके उसे सामाजिक जम्मेदारियों का ज्यान कराने का कारे संसकार करते हैं इसलिए हम कह सकते हैं कि संसकार पूंट धार्मिक ना होकर बलकि एक सामाजिक धार्मिक संबोध यानि उसमें सामाजिक का आर्थ भी आता है और धार्मिक्ता का भी आर्थ आता है और संसकार विश्व के सभी समाजों के अंदर देखने को मिलते हैं कोई भी समाज ऐसा नहीं होगा जिसमें कि संसकार व्यवस्ता नहीं पाई जाती हो और सभी संसकारों के अंतरगत किये जान में वाले विधी विधान अलग अलग होते हैं परंपरावादी समाजों में हम शंस्कार यो है उसकी प्रधानता अधिक देखते हैं उसका प्रभाव अधिक देखते हैं और हमारे संप्रति का अभिन आंग है व्यक्ति के व्यक्तित्व के समुचित विकास के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अनुशासित अनुष्ठान, व्यर्थ के आडंबर, कर्मकांड, अप्चारिक्ता और अनुशासित व्यवार से है। लेकिन ये सारे अर्थ जो हैं, वो संसकार को उप्युक्त रूप से परिभाशत नहीं करते, इसलिए ये अर्थ अनुप्युक्त प्रतीत होते हैं। तीसरा जो शब्द नोंने प्रियोग किया था धार्मिक विधी विधान, इस सेक्रामेंट, वो बहुत ही अधिक उप्युक्त प्रतीत होता है। क्योंकि इसका अर्थ है कि वे धार्मिक विधी विधान या क्रियाएं, जो आंत्रिक और अंत्रिक और अंत्रिक का बहारी तथा दिखाई देने वाला प्रतीक है। संसकार जो होता है, वो धार्मिक तरीके से विधी के जैविक, मानसिक और संस्कृतिक विकास के लिए महत्वपूर्ण योगदान देता है। अता उसे हम कह सकते हैं कि संसकार के द्वारा मनस्यों के सामाजिक संस्कृतिक प्राणी बनाया जाता है। जब हमने बात की कि संसकार व्यक्ति के आंत्रिक और आत्मिक संदर्य को बहारी रूप से दिखाता है, या बहारी रूप से प्रदर्षिक करता है। हम कह सकते हैं कि जो कुछ भी हमारे अंदर है, जिसे हम पवित्र कह सकते हैं, उन सब पवित्र विचारों को भारी रूप से प्रदर्शित करते हैं, हमारे संसकार करते हैं, संसकार ना केवल हमारे शारिक, मांसिक, संस्कृतिक विकास के लिए उतरदाई होते हैं, बिलकि मनु जोड़ देते हैं। अब बहुत इक पदार्थ हो, उसे अगर हम संसकार के अंदर काम में लेते हैं, तो उसकी उपयोगिता बढ़ जाती है, और इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि संसकार जो होता है, वो किसी भी पदार्थ को उपयोगी बनाने में महत्वपून योगदान देता है, इसी के साथ राजवाली पांडे जो थे, उन्होंने अपनी पुस्तक हिंदू संसकार में कहा, कि जस प्रकार चित्रकला से सफल के लिए विविद रंगों की आवशकता होती है, उसी प्रकार चरित्र निर्मान भी विविविद संसकारों के द्वारा ही होता है, अगर हम कहें कि हम कोई painting कर रहे हैं, तो वो painting successfull होगी या नहीं होगी, वो painting सही धंग से बनेगी या नहीं बनेगी, उसके अंदर उन रंगों का बहुत importance होता है, उन colors का बहुत importance होता है, और बिना colors के हम किसी भी च्जत्र को सही धंग से नहीं देख सकते हैं, और हिप उसका विक्तित कविकास होगा तो उसका चरित्र जो है उसका निर्मान नहीं होगा और एक अच्छे चरित्रिक के निर्माण की विना एक अच्छे परिवार, समाज और राष्ट का निर्माण संभव नहीं है। संसकार व्यवस्था के उद्देश्रें। जो भी हमारे भारतिय समाज के अंदर प्राचिन समय से संसकार व्यवस्था चली आ रही है। उसके कुछ ने कुछ नहीं है। यह अलग है कि इस संसकार व्यवस्था में प्राचिन का से according to situations, according to the changes in society, संसकारों में भी परिवर्तन हुआ है। और पहले बताया जाता था कि संसकार एक अनिवारे हिस्था होते थे हमारे जीवन का। धीरे-धीरे लोगों में यह भावना बनती गई कि संसकार कोरे कर्मकांड है और उनका कोई महत्व नहीं है। हाला कि इसके पीछे जो तर्क है उसे समझने का प्रयास नहीं किया गया। यह सत्य है कि सभी संसकारों के पीछे कोई न कोई उद्देश्य अवश्य होता है, कोई न कोई प्रयोजन अवश्य होता है। तो संसकार ववस्ता के बेसिक उद्देश्य क्या थे, उसके अबजेक्टिव क्या थे, यह जानना बहुत जरूरी है। सबसे पहला इसका अब्जेक्टिव जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो है सांस्कृतिक विशेष्टाओं की क्रियात्मक अभी व्यक्ति लैंगर ने इस उद्देश्य को सबस्ट करते हुए कहा कि संस्कार के द्वारा भारतिय संस्कृति की विशेष्टाओं प्रकट होती हैं हमें अपने संसकारों किसी भी व्यक्ति के संसकारों हम ये पता लगा सकते हैं कि ये हमारे प्राचिन भार्तिय संसकार की विशेष्टा हैं, जो हमारे संसकारों में परिलफशित होती हैं. जैसे कि अगर हम केवल अन्तिष्टी संस्कार को छोड़ दें, तो जितने भी अन्य संस्कार हैं, वो हर्ष के प्रतीख है, जो सन्हें अनुराग आधी प्रवर्तियां हैं, उनको संतुष्टी प्रदान करने के अवसर प्रदान करने वाले हैं, जितने भी emotions हैं हमारे, उन सार पिशाच आधी अनिक अशुप शक्तियां होती हैं, जो कि व्यक्ति का अनिष्ट कर सकती हैं, तो उन शक्तियों को नियंतरित करना जरूरी है, और उन शक्तियों से रक्षा करना जरूरी है, उन अशुप शक्तियों से रक्षा करने के लिए विभिन प्रकार के धार्मिक कर संसकार के माध्यम से संपत्ति शक्ति दिर्ज जीवन और संतान की कामना की जाती है अधिकांज संसकारों में भातिक संप्रद्धि को भात महत्व दिया जाता है और उन को प्रसंद करने का प्रयास किया जिनके द्वारा हमारे उद्देश्यों और लक्षों की पूर्ती होती है। जैसे कि अगर हमको विद्या प्राप्त करना है तो उसके लिए हम सरस्वती मा की अराधना करते हैं, तो हम जिस भी लक्षे की प्राप्त करना चाहते हैं, धन के लिए हम लक्षमी मा की पूजा करते तो जिस लक्षे के हमें प्राप्ति करनी है, उस लक्षे को प्राप्त कराने के लिए जिस जो भी इश्वर है, उस इश्वर की अराधना करना संसकार के अंतरवत आता है, नैतिक गुणों का विकास, संसकार ना केवल हमारे आध्धात में गुणों का विकास करता है, बलकि हम इसके आधार पर व्यक्ति अपने दायत्मों को स्पष्ट कर रहा है, अतर विवा संसकार के रूप में उसको पारिवारिक जो दायत्म है, उसको गुण होता है, उसका पता चलता कि उसका नैतिक गुण क्या है, अपने पारिवारिक दायत्मों को पूरा करना, तो संसकार के मा कात्मक आराधना करते हैं, पूजा करते हैं, इस्तुती करते हैं और उन शक्तियों को प्रसंद करने का प्रयास करते हैं, जो कि उससे संबंधित होती है, जैसे कि मैंने अभी आपको पहले बताया था, उधारन के लिए गणेश जी की पूजा, किसी भी कार्य को निर्विग्न रूप से संपन कराने के लिए की जाती हैं, जब आप किसी भी कोई विवहादी संसकार संपादित किया जाता है, तो सबसे पहले गणिश जी को स्थापित किया जाता है, कामना की जाती है कि इस कारे का निर्विग्न रूप से संपादन हो, सांसारिक आधार पर व्यक्तित्व के विकास के लिए संसकारों का अच्छे से उनको सीखना उनके अनुरूप आचरन करना बहुत जरूरी होता है संसकार जो होते हैं वो चरित्र निर्मान का आधार होते हैं जो कि व्यक्ति को अनुशाशित जीवन जीने की ट्रेना देते हैं लास्ट है आधात्मिक्ता के महत्वकार स्पष्टिकरण। हमारे जो भार्ट के सामाजिक जीवन है उसका आधार आधात्मिक्ता, उसका बेश जो है वो आधात्मिक्ता है और सभी संसकार इसके विकास में सहयता करते हैं, बहुत ही महत्वकुन रोल प्ले करते हैं। हम कह सकत एक विशिष्ट प्रकार का जीवन जीने का प्रशिक्षन देती है, इसलिए संसकार ववस्था का बहुत ही महत्वपोन योगदान रहता है, और हिंदू संस्कृती जो है अनेक आगातों के उप्रांत भी अगर आज जिवित है, तो उसका एक मात्र कारण ये है कि संसकार जो ह में उतार चड़ाव होता रहा है, जैसे कि गौतम धर्ल सुत्र में संसकारों की संख्या 40 निर्धारित की गई है, वारहा गरह सुत्र, पारासर गरह सुत्र, गोधायन गरह सुत्र और मनोस्रमती में संसकारों की संख्या 13 बताई गई है, वैखानस गरह सुत्र में संसकारों के संख्या 11 बताई गई है और वास्तित्ता यह है कि भारतिय समाज में पारिवारिक जीवन के सास्थ अनेक्तिहार प्रत आदी देखने को मिलते हैं और उनसे related संस्कार भी देखने को मिलते हैं तो जिन संसकारों की चर्चा वर्तमान भारतिय समाज में की जाती है उसके अंदर हम सोला संसकारों